Hello friends, good morning and स्वागत है आपका pkm special classes में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं यूपी स्पेशल का सेट नंबर टू, और यहाँ पर हम कवर करेंगे उत्तर प्रदेश की जो महत्वपूर्ण जनजातियाँ हैं, यानी यूपी के जो ट्राइब्स हैं, इसको हम कवर करेंगे। तो VDO Re-exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर VDO Re-exam में आपके एक से दो प्रश्न यहाँ पर उत्तर प्रदेश ट्राइब से आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप देख लेते हैं तो यह क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में डायरेक्टली यहाँ से एक से दो प्रश्न देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यह जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसलिए वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें। तो उत्तर प्रदेश की ट्राइब्स जो हैं, उत्तर प्रदेश की जो जनजातियां हैं, इसके विषय में पढ़ेंगे और महत्वपूर्ण प्रश्न को पढ़ेंगे जो बार-बार पूछे गए हैं। तो आज का पहला प्रश्न देखिए यहाँ पर है कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला कौन सा है। पहला क्वेश्चन है कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला कौन सा है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सोनभद्र। यानी सोनभद्र में सबसे अधिक अनुसूचित जनजातियों का प्रतिशत वाला जिला है, यानी सोनभद्र में सबसे अधिक अनुसूचित जनजातियां पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है। वहाँ प्रतिशत पूछा था और यहाँ पे केवल जिला पूछ रहा है, लेकिन दोनों का आंसर सेम है। कह रहा है कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है, तो यह हो जाएगा सोनभद्र। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A, Sonbhadra. Friends, आपको बता दें, अगर इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, टेलीग्राम का लिंक आप ज्वाइन कर लीजिए। जैसे ही वीडियो यह खत्म होगा उसके बाद आपको इसका पीडीएफ जो है प्रोवाइड करा दिया जाएगा और ईजिली आप वहां से रिवाइज भी कर सकते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है, कह रहा सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है। यानी सबसे अधिक तो, तो सोनभद्र हो गया, अब सबसे कम पूछ रहा है तो सबसे कम आपका हो जाएगा बागपत। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A, Baghpat. Next question है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है। यानी उत्तर प्रदेश में जो जनजाति पाई जाती हैं, बुक्सा जनजाति, थारू जनजाति, गोंड जनजाति और खरवार, तो इनमें सबसे अधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है, तो थारू जनजातियों की जो संख्या होती है सबसे अधिक होती है। ठीक है, तो थारू जनजाति कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो थारू जनजाति आपके महाराजगंज, ठीक है, कहाँ महाराजगंज, जिले में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सुमेलित है? तो यहाँ आपको बताना है कि कौन सुमेलित है। तो पहला दिया है खरवार जनजाति, ललितपुर, जो कि बिल्कुल गलत है। खरवार जनजाति जो है वाराणसी, सोनभद्र, गाजीपुर, बलिया में पाई जाती है। नेक्स्ट दिया यहाँ पर बोक्सा जनजाति, जिसको कहीं कहीं भोक्सा भी लिखा रहता है, तो भोक्सा जनजाति कहाँ पाई जाती है? बिजनौर में पाई जाती है, तो यह बिल्कुल सही है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दिया है बैगा जनजाति, तो बैगा जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो बैगा जनजाति सोनभद्र में पाई जाती है। ये तीनों पॉइंट याद रखिएगा। और थारू जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो थारू जनजाति जो है महाराजगंज के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। ठीक है, महाराजगंज के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। तो यहाँ से क्लियर हो गया होगा, खरवार जनजाति कहाँ पाई जाती है? वाराणसी में पाई जाती है। बक्सा जनजाति बिजनौर में पाई जाती है, बैगा जनजाति सोनभद्र में पाई जाती है और थारू जनजाति महाराजगंज के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है केंद्र सरकार द्वारा प्रदेश की दस नई जनजातियों को कब सूचीबद्ध किया गया? इस तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2003 में। यानी केंद्र सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश की 10 नई जनजातियों को कब सूचीबद्ध किया गया? 2003 में किया गया। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, कह रहा कि परहिया जनजाति निवास करती है, कहाँ निवास करती है? तो भैया परहिया जनजाति कहाँ निवास करती है? सोनभद्र जिले में निवास करती है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सोनभद्र में। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको आप डबल स्टार में शामिल कर लीजिए। यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि थारू समाज में पहले निम्न में से किस प्रकार का परिवार पाया जाता था? तो थारू समाज में पहले किस प्रकार का परिवार पाया जाता है, पाया जाता था? तो मातृसत्तात्मक परिवार पाया जाता। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए थारू जनजाति में एक प्रकार का भोज होता है जिसे लठभरवा भोज कहते हैं। तो ये भी पूछता है कि लठवा लठभरवा भोज किस जनजाति में मनाया जाता है, किस जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है? तो थारुओं के द्वारा मनाया जाता है, यानी थारू जनजाति के द्वारा लठभरवा भोज मनाया जाता है। यह क्यों मनाया जाता है? तो देखिए यहाँ देख लेते हैं कि थारू जनजाति में जो है विधवा विवाह जो है प्रचलित है। तो विधवा विवाह होने के बाद जो है भोज कराया जाता है और इसी भोज को जो है क्या कहते हैं, लठभरवा भोज कहा जाता है। ठीक है, तो क्या कहते हैं, लठभरवा भोज। तो पूछता है क्वेश्चन, लठभरवा भोज जो है किस जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है? तो थारू जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है।
चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि अगरिया जनजाति कहाँ निवास करती है? तो अगरिया जनजाति सोनभद्र में निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि कर्मा किसका लोक नृत्य है? तो कर्मा जो है आपका खरवार का लोक नृत्य है, यानी खरवार जनजाति होती है, इनका लोक नृत्य क्या है? कर्मा है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्न में से किस जनजातियों में बिरादरी पंचायत पाई जाती है, यानी किसमें बिरादरी पंचायत पाई जाती है? तो यह जो है किसमें पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बुक्सा जनजातियों में। तो बुक्सा जनजातियों में बिरादरी पंचायत पाई जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि कौन सुमेलित है? तो बुक्सा जनजाति बिजनौर में पाई जाती है, यह बिल्कुल सही है। और थारू जनजाति कहाँ पाई जाती है? महाराजगंज में पाई जाती है, तो यह तराई क्षेत्र में है, इसलिए यह गलत है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सी जनजाति सर्वाधिक जनसंख्या में पाई जाती है? तो थारू जनजातियों की जनसंख्या सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी संख्या उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है? तो थारू जनजातियों की संख्या सबसे अधिक है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारत सरकार द्वारा प्रदेश की दस नई आदिवासी जातियों को अनुसूचित जनजातियों के रूप में कब सूचीबद्ध किया गया? तो 2003 में सूचीबद्ध किया गया। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति बिजनौर जिले में निवास करती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो बोक्सा जनजाति, कहीं कहीं भोक्सा जनजाति भी लिखा रहता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। तो बोक्सा जनजाति जो है बिजनौर जिले में निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न जनपदों में भोक्सा जनजाति कहाँ पाई जाती है? यानी बिजनौर जिले में तो भोक्सा जनजाति पाई ही जाती है, और इसके अलावा और किस जन, जनपद में पाई जाती है? तो यह आगरा में पाई जाती है। ठीक है, तो भोक्सा जनजाति कहाँ पाई जाती है? बिजनौर और आगरा जिले में पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? उत्तर प्रदेश की सबसे अधिक जनसंख्या वाली जनजाति थारू जनजाति है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, थारू जनजाति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एंड लास्ट क्वेश्चन है, अगरिया जनजाति, बैगा जनजाति, भुइया जनजाति, यह जो है अनुसूचित जनजातियां हैं, यह मुख्यतः कहाँ निवास करती हैं? तो यह सोनभद्र में निवास करती हैं। यानी इनमें से आपको कोई भी पूछ सकता है, पूछ लेगा अगरिया जनजाति कहाँ निवास करती है, तब भी सोनभद्र में होगा, बैगा जनजाति तब भी सोनभद्र में होगा, या भुइया जनजाति पूछे तब भी सोनभद्र में होगा। यानी अगरिया जनजाति, बैगा जनजाति और भुइया जनजाति ये सभी कहाँ पाई जाती हैं? सोनभद्र जिले में पाई जाती हैं। तो फ्रेंड्स यह रहा आज का लास्ट क्वेश्चन और इसका देखिए आंसर की आपको यहाँ पर नीचे दिया गया है। तो जैसे ही आप पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे टेलीग्राम लिंक से, तुरंत आपको इसका पीडीएफ आंसर की के साथ मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि VDO Re-exam में जो आपके यूपी स्पेशल से प्रश्न आने वाले हैं, आपके 9 से 10 प्रश्न आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपको विश्वास दिलाना चाहते हैं, अगर इस वीडियो को आप अच्छे से देख लेते हैं, जब तक मैं वीडियो अपलोड करूंगा 7 से 8 वीडियो, तो मैं निश्चित तौर पे कह रहा हूं कि आपका एक सिंगल भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अपने दोस्तों में ज़रूर इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी के पास यह वीडियो पहुंच सके। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।